नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है बीएड एजुकेशन चैनल पर। मैं कुणाल सर। आज जो आपकी क्लास होने वाली है वो सेकंड पार्ट है इसी वीडियो का। इसकी क्लास मैं पहले ही दे चुका हूँ और इसके जो 50 QUESTION है वो मैं पहले OMR बेस्ड करवा चुका हूँ। तो आज हम शुरू करेंगे, यहाँ से इक्यावन से शुरू कर लेते हैं क्योंकि लगभग 50 तो मैं उस दिन करवा ही चुका था। यहाँ पे कह रहा है कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन का प्रत्यय प्रस्तुत किया, तो यहाँ पे शिक्षण अधिगम प्रबंधन जो प्रस्तुत किया है वो है मिस्टर आपके डेविस। कौन है ये? डेविस हैं आपके। आगे कह रहा है कि शिक्षण अधिगम प्रबंधन का सोपान है, तो क्या है? उपयुक्त सभी। कौन कौन से? देखिए नियोजन भी है, अग्रसरण भी है और व्यवस्था तथा नियंत्रण भी है, तो ये सभी लग जाएंगे, उपयुक्त सभी हो जाएगा। शिक्षण को उच्चतम व्यावसायिक प्रक्रिया माना है, वो कौन है? वो है आपके डेविस। ठीक है, आगे कह रहा है कि मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत दिया है, मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत दिया है, वो दिया किसने है? तो वो है अभिप्रेरणा का। ठीक है, नहीं तो मूल प्रवृत्ति का जो सिद्धांत है वो अभिप्रेरणा का सिद्धांत है, और ये किसने दिया? ये आगे QUESTION है, आपको मैं करवा दूंगा। विद्यालय की शिक्षा को की जवाबदेही होती है। अगर विद्यालय की शिक्षा है, चल रही है विद्यालय में कोई भी शिक्षा, तो उसकी जवाबदेही कौन देगा? प्रधानाचार्य देगा या प्राचार्य जिसको कहते हैं, प्रधानाचार्य या प्राचार्य देगा, अध्यापक देंगे, प्रबंधक देगा या उपयुक्त सभी देंगे। तो इसकी जवाबदेही अगर विद्यालय में कोई शिक्षा चल रही है उसके खिलाफ किसी ने कंप्लेंट दर्ज कराई है तो उसकी जवाबदेही जो होगी वो अध्यापक, प्राचार्य और प्रबंधक सबसे ले ली जाएगी। इसके बाद जो अगला QUESTION है वो ये है कि विद्यालय की शिक्षा की जवाबदेही का संबंध है तो किससे है? आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पे भूमिका का निर्वाह से है, उत्तरदायित्व का निर्वाह से है या विद्यालय के कार्यों की समीक्षा से, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगर विद्यालय की जो भूमिका का निर्वाह कर रहे हैं तो टीचर भी उसमें सम्मिलित हैं, स्टूडेंट भी हैं और आपका प्राचार्य वगैरह और जो प्रबंधक हैं वो सभी भूमिका निभाते हैं अपनी अपनी। लेकिन यहाँ पे इम्पोर्टेंट जो रोल होता है वो छात्रों का होता है कि बिना, बिना छात्रों के पूरा स्कूल धरा रह जाएगा, किसी भी मतलब का नहीं है। यहाँ पे उत्तरदायित्व का निर्वाह अगर बात की जाए कि उत्तरदायित्व का निर्वाह, तो ये सभी लोग उत्तर, अपना अपना उत्तरदायित्व निभाते हैं। यहाँ पे विद्यालय के कार्यों की समीक्षा की जाए तो सभी लोग विद्यालय के कार्यों की समीक्षा में भी अपना अपना कर्तव्य निभाते हैं, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर बनता है। शिक्षण व्यवसाय की प्रमुख विशेषता का संबंध है। अगर शिक्षण व्यवसाय की बात की जाए तो उसकी प्रमुख विशेषता का संबंध किससे होगा? तो यहाँ पे जो आंसर जाएगा वो आत्मनिर्देशन है, संलग्नता है, प्रतिबद्धता है, आपका उपयुक्त सभी। तो देखिए आत्मनिर्देशन भी होता है, उसमें संलग्नता भी होती है और प्रतिबद्धता भी होती है, इसीलिए उपयुक्त सभी हो जाएगा। आत्मनिर्देशन मतलब जबकि आत्मा की अनुभूति, अपने अंदर की इच्छा, अगर ये नहीं होगी तो जो है पढ़ाई करना वैसे भी एक कैसा हो जाएगा, नीरस। नीरस बोले तो मतलब उबाऊ, ठीक है नहीं। तो अंदर से अगर कोई मोटिवेशन मिलता है तभी पढ़ाई संभव है। संलग्नता मतलब लगे रहना, ठीक है नहीं, तो कंटिन्यूस लगा रहना होता है। प्रतिबद्धता, आप ये नहीं करेंगे ये वो नहीं करेंगे तो प्रतिबद्धता भी होती है, इसीलिए उपयुक्त सभी आपका आंसर बनने वाला है।
यहाँ पे व्यवसायिक विकास कह रहा है कि व्यवसायिक विकास का साधन है, तो क्या है? आत्मविश्वास है, आत्मनिरीक्षण है, आत्मनिर्देशन है या उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी ज़्यादातर नाइन्टी परसेंट में सही जाता है, तो उपयुक्त सभी है। वो कह रहा है व्यवसायिक मानकों को प्रभावित करने वाले कारक हैं। अगर व्यवसायिक मानकों की बात की जाए तो उसको प्रभावित करने वाले कारक जो बनने वाले हैं वो क्या होगा? व्यवसायिक सुरक्षा, वेतनमान, प्रोत्साहन या उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा। व्यवसायिक मानकों की मुख्य प्रकार हैं, जो व्यवसायिक मानक होते हैं तो उनके मुख्य प्रकार बनेंगे तो औपचारिक, निरौपचारिक, आवा दोनों, ठीक है नहीं। औपचारिक जो मतलब ऑथराइज्ड हैं, अनौपचारिक मतलब अनऑथराइज्ड, ठीक है नहीं। छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ घरों में लगा ली जाती हैं तो अनौपचारिक तरह से होती हैं, औपचारिक मतलब बड़े बड़े कारखाने, ऐसे करके बात समझिएगा। व्यवसायिकता है क्या? तो व्यवसायिकता अगर बात की जाए तो यहाँ पे बात की जाए क्रियात्मक पक्ष माना जाएगा या भावात्मक या ज्ञानात्मक, तो यहाँ पे सभी पक्षों को मिलाकर बनेगा व्यवसायिकता। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है बात पूछ रहा है, तो अब यहाँ पे देख लेते हैं कौन से कथन की बात सही जाएगी कि अध्यापक सामाजिक परिवर्तन का साधन है, प्रधाना प्रधान अध्यापक सामाजिक परिवर्तन का साधन है, छात्र सामाजिक परिवर्तन का साधन है या उपयुक्त सभी सामाजिक परिवर्तन का साधन है। तो छात्र प्रधानाचार्य और छात्र अध्यापक छात्र और प्रधानाचार्य को मिलाकर ही आप कह सकते हैं कि समाज का परिवर्तन हो सकता है। QUESTION ले लिया गया कि संप्रेषण यानी जो सीखने की इच्छा होती है वो संप्रेषण संप्रेषण पारंपरिकता के भाव में विचारों एवं भावनाओं को की दूसरों के साथ भागीदारी है और ये कथन है किसका? तो ये हर्टमैन का है, एल्डर एल्डर डेल का है, ब्रूकर का है या मिलकर का है। तो यहाँ पे एल्डर डेल हो जाएगा आपका सही। संप्रेषण एक या एक से अधिक व्यक्तियों के माध्य विचारों, सूचनाओं एवं अनुभूतियों का आदान प्रदान की कला है और यह कथन है। तो ये तो आपको मैं बता देता हूँ, ये पहला ही वाला QUESTION है एमरी आल्ट एंड एथरी का, ठीक है नहीं। बा, बार बार QUESTION रिपीट हो रहे होंगे जिससे आपको मालूम पड़ जाएगा कौन सा इंपॉर्टेंट है और कौन सा कम इंपॉर्टेंट है। भावनाओं एवं विचारों को दूसरों के साथ बांटना कहलाता है, तो आपको मैं बता देता हूँ सीधा सीधा आंसर हो जाएगा आपका संप्रेषण, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमने QUESTION कवर कर दिए। अब आगे देख लेते हैं QUESTION 66। वो कह रहा है चिंतन ज्ञानात्मक पक्ष में होने वाली मानसिक क्रिया तथा मनोवैज्ञानिक वस्तु के सापेक्ष मानसिक क्रिया है और यह कथन है। कह रहा है चिंतन, चिंतन के बारे में दिया गया है क्या है कि चिंतन ज्ञानात्मक पक्ष में होने वाली मानसिक क्रिया है या मनोवैज्ञानिक वस्तुओं के सापेक्ष मानसिक क्रिया है। या तो आप है तो मान चिंतन क्या है, मस्तिष्क में चलता है तो मानसिक क्रिया ही होगी। लेकिन ये कथन है किसका? तो कथन है रॉस का। किसका है? रॉस का कथन है। चिंतन एक जटिल क्या है, सीधे सीधे लगा दो, विकासात्मक, संज्ञानात्मक, आवा सा, ठीक है नहीं। तो जो सा QUESTION आपका जो बनेगा ऑप्शन बनेगा आवा, यानी दोनों को सम्मिलित करके। ये जब भी बनता है ना आय एवं बद दोनों, तो ये लगभग लगभग ये भी सत्तर परसेंट सही जाता है, लेकिन कभी कभार गलत भी जाता है, ध्यान रखना, ये जरूरी नहीं कि हर बार सही जाए।
चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए करना उचित होता है जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य तथा उद्देश्य की ओर प्रवाहित होते हैं। और यह परिभाषा दी है तो ये है आपके वैलेंटाइन। क्या कहा है वैलेंटाइन ने कि चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए करना उचित होता है जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य एवं उद्देश्य की ओर प्रवाहित होते हैं। ठीक है, श्रृंखलाबद्ध मतलब क्रम से सीक्वेंस वाइज विचार जो होंगे उद्देश्य की ओर प्रवाहित होंगे, तो ये क्या कहलाएगा, चिंतन शब्द का मतलब यहाँ पे निकल आएगा। यहाँ पे कह रहा है कि चिंतन के प्रकार होंगे तो प्रत्यक्षात्मक, कल्पनात्मक, ये है प्रत्ययात्मक या उपयुक्त सभी। तो प्रत्यक्षात्मक, कला, कल्पनात्मक और प्रत्ययात्मक ये सभी हो जाएगा आपका आंसर। तो इसका आंसर बनेगा दा। संज्ञानात्मक सिद्धांतों के जनक हैं, तो संज्ञानात्मक सिद्धांत जिसने भी दिए हैं उसके जनक कौन है, तो जीन प्याजे हैं। चिंतन, जो चिंतन है, चिंतन की सामग्री है वो क्या कहलाएगी, मतलब चिंतन की सामग्री कौन बनेगी, ऐसे समझ लीजिए। जैसे कि मान लीजिए चिंतन क्या है, एक हवन कुंड और उसकी सामग्री बताइए आपको क्या बनाना है, तो पदार्थ बनेगा, प्रतिमा बनेगी, प्रत्यय बनेगा या उपयुक्त सभी। तो देखिए पदार्थ, प्रतिमा, प्रत्यय तीनों को मिलाकर ही उपयुक्त सभी है। कैसे आप समझिए। चिंतन, हम किसी विचार को किसी काम के लिए लगा रहे हैं तो उसके लिए पहले पहले हमें साधन भी जुटाने होंगे, उसमें उसमें अपने विचार भी बनाने होंगे जो प्रतिमा का रूप लेंगे, और वहाँ पे प्रत्यय जो संप्रत्यय भी देने होंगे अपने, तब कहीं जाकर हमारा चिंतन का कार्य हो पाएगा। तो इसीलिए उपयुक्त सभी है। व्यवहारात्मक सिद्धांत के जनक हैं, तो व्यवहारात्मक सिद्धांत के जनक जो माने जाएंगे वो वाटसन है। अगर वाचन एवं जटिल सीखने की प्रक्रिया है जिसमें सुनने के गत गतिवाही माध्यमों का मानसिक पक्षों से संबंध होता है और यह कथन है। तो वाचन वह जटिल सीखने की प्रक्रिया है। वाचन को क्या माना गया है, जटिल सीखने की प्रक्रिया माना गया है, जिसमें सूचनाओं के गतिवाही माध्यमों का मानसिक पक्षों के संबंध होता है। जो अगर बात की जाए कि सूचनाओं का किससे संबंध होने वाला है, तो माध्यमों का मानसिक पक्षों से संबंध होने वाला है, ठीक है नहीं। तो वो ये क्या है, वाचन क्या है, एक जटिल प्रक्रिया है जिसका माध्यम सुनने की, सुन क्या है, सुनने से और क्या होगा, मानसिक पक्षों से संबंध होगा। और यह कथन है किसका, तो यह है कैथरीन का। यहाँ पे जॉन डीवी के अगला QUESTION है कि जॉन डीवी ने शिक्षा का मुख्य उद्देश्य माना है। अगर जॉन डीवी के अनुसार मुख्य उद्देश्य पूछा जाए शिक्षा का, तो वो है सामाजिक दक्षता। समाज में दक्षता आएगी, यही शिक्षा का सबसे मेन उद्देश्य है जॉन डीवी के अनुसार। वाचन की विधियां होती हैं अक्षरबोध विधि, देखो और कहो विधि, अनुकरण विधि या उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा क्योंकि अक्षरबोध भी होना चाहिए, यहाँ पे देखकर भी पढ़ना चाहिए, यहाँ पे अनुकरण करके भी सीखना चाहिए, तो वही होगा। पहले जो वैदिक काल में था वो अनुकरण किया जाता था क्योंकि देख के अक्षरों को नहीं, सीधे सीधे गुरुदेव बोला करते थे। उसके बाद हमारे जो शिक्षार्थी थे वो बोला करते थे, तो ऐसे को अनुकरण कहेंगे। देखकर कहेंगे, जैसे कि मान लीजिए किसी को पत्र पत्रिका को पढ़ रहे हैं आप, तो देखो विधि है वो वहाँ पे। अक्षर बोध विधि को सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इन दोनों का निर्माण ही तब हो पाएगा। लेकिन इसमें तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है दूसरे वाले में। सामूहिक वाचन का के प्रकार हैं। अगर सामूहिक वाचन की प्रक्रिया की बात कही जाए तो यहाँ पे जो सामूहिक वाचन के प्रकार बनेंगे वो क्या होगा कि सामूहिक वाचन, देखिए सामूहिक वाचन, सामूहिक वाचन, ये तो भैया चलो ठीक है, एकल वाचन, अनुवाचन, ठीक है नहीं, तो यहाँ पे सामूहिक वाचन है तो सामूहिक इसको तो भूल जाइए। एकल वाचन, अनुवाचन, तो उपयुक्त सभी, जब दो ऑप्शन बढ़ रहे हैं तो सीधे सीधे उपयुक्त सभी। मौन वाचन के प्रकार हैं तो मौन भी रहना होता है, ठीक है नहीं, तो अब इसके लिए क्या है तो उपयुक्त सभी सीधे सीधे लगा दो, क्योंकि अध्ययन, द्रुत पाठन और ये क्या है विहंगा, विहंगावलोकन, ठीक है नहीं, विहंगावलोकन मतलब आप समझिए अगर मैं पढ़ रहा हूँ किसी चीज़ को, आपको नहीं बतानी है तो मैं मौन नहीं रह के पढ़ूंगा, तो ये वो द्रुत पठन, ठीक है। अगर अध्ययन किया जा रहा है किसी भी चीज़ का गहनता से, तो अभी चुपचाप देखते ना, जैसे कि मान लीजिए सबसे गहनता से अध्ययन कौन करेगा, वकील आपकी फाइल का, ठीक है नहीं, वकील को पढ़ते हुए देखना, वो कभी बोलेगा नहीं, क्या वो बोलेगा नहीं, केवल केवल चीज़ों को पढ़ता जाएगा। और ये व्यंगावलोकन मतलब ऋषि मुनि जब ध्यान करते हैं तो वो ऐसा है, उपयुक्त सभी हो जाएगा। सस्वर वाचन की विधियां, अगर सस्वर वाचन की बात की जाए कि जो स्वर के हिसाब से पढ़ना है सस्वर वाचन, तो उसके लिए देखिए ज़्यादातर यहाँ पे उपयुक्त सभी जब दिया जाए तो आप लगा दें। यहाँ पे QUESTION दिया गया है आगे, पहले भी देख लेता हूँ, और भी हैं, हाँ हैं तो ठीक है, अभी जल्दी जल्दी से इसको करते हैं। वो क्या कर रहा है, एस क्यू थ्री आर अध्ययन प्रविधि का विकास किया, तो ये एस क्यू थ्री आर जो प्रविधि है उसका जो विकास किया है वो है रॉबिन्सन। कौन है, ये है रॉबिन्सन। लेखन शिक्षण की विधियां हैं, जो लेखन शिक्षण की विधि की बात की जाए अगर लिखने की, तो वो क्या होगा, अक्षर के रूप में अनुकरण विधि होगी, स्वतंत्र अनुकरण विधि होगी, या मॉन्टेसरी शिक्षण विधि होगी, और उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी आपका आंसर होने का। देखो ज़्यादातर उपयुक्त सभी होगा तो वो यहाँ पे बन ही जाएगा, देख लेना आप, नहीं तो ज़्यादातर तो अब अगर आपका यहाँ पे बनना है तो उसमें सेम ही आते हैं, ये बदलाव थोड़ा बहुत हो सकता है ऑप्शन इधर का उधर, तो इसीलिए मैं एक ही बता रहा हूँ आपको जिससे आपको याद होता रहे। निम्नलिखित अभिव्यक्ति के साधन हैं, वो कह रहा लिखित, ठीक है नहीं, लिखित अगर अभिव्यक्ति करानी है तो उसका साधन क्या बनेगा, तो पत्र लेखन बनेगा, उपन्यास लेखन, निबंध लेखन, तो उपयुक्त सभी हो गया, काम खत्म। लिखना सब में है ना, तो सब में क्या होगा, लेखन अभिव्यक्ति होगी, तो उपयुक्त सभी होगा या आपका आंसर। भावनाओं एवं विचारों को दूसरों के साथ बांटना कहलाता है, तो आपका कई बार आ चुका है ये प्रश्न, संप्रेषण कहलाता है, ठीक है नहीं। तो आप देख लीजिए जो QUESTION आपको सबसे ज़्यादा बार दोहराया जा रहा है वो आना ही आना है, या फिर सबसे ज़्यादा पूछा जाना है। वो कह रहा है कमजोरियों की सूचना दी जाती है, अगर कमजोरियां हैं तो कमजोरियों की सूचना दी जाती है, किसको दी जाएगी, वो कह रहा है धनात्मक पृष्ठ पोषण को, मिश्रित पृष्ठ पोषण को, नकारात्मक पृष्ठ पोषण को या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे नकारात्मक जो पृष्ठ पोषण है उसको आपको क्या दी जाएगी, कमजोरियों की सूचना दी जाएगी कि अगर आपको नकारात्मक पृष्ठ पोषण है तो आप में कमजोरी देखने ही देखने बनती है। वो कह रहा है किस सूत्र के आधार पर पाठ्य वस्तु के स्वरूप को अंशों में रखना चाहिए। अगर पाठ्य पुस्तक या कोई पाठ्य वस्तु है तो उसका स्वरूप जो अंशों में रखना चाहिए वो किस सूत्र के आधार पर, सुगम से कठिन की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर, अंश से पूर्ण की ओर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पे है अंश से पूर्ण की ओर। अंश कहते हैं कोई एक हिस्से को, जबकि पूर्ण कहते हैं संपूर्ण चीज को, ठीक है नहीं। मान लीजिए अगर आप चीनी का एक दाना उठाते हैं तो वो उसका एक अंश हो गया। अगर बात की जाए यहाँ पे कि पूर्ण की, तो पूर्ण तो वही बहुत सारी होगी, बोरी ले लो, एक पूरा ढेर ले लो तो वो पूर्ण होगी, ठीक है नहीं। सीखे हुए ज्ञान को स्थायी रूप देना किस नीति का उद्देश्य है। अगर सीखा है कुछ आपने और उसको आपको स्थायी रूप देना है तो वो आप किस नी, जो नीति है उसका किसका उद्देश्य है। तो पुनरावृत्ति नीति होगी, इसमें का, अभ्यास कार्य नीति होगी या दत्त कार्य नीति होगी या स्वतंत्र अध्ययन नीति होगी। तो यहाँ पे अभ्यास कार्य नीति जो होगी, करत करत अभ्यास के जन्मत हो तो सुजान जो रस्सी आवत जाते हैं सिर पर पड़े निशान। अस्सी कह गया रस्सी थी वहाँ पे, ठीक है नहीं। तो रस्सी के जिस तरह प्रकार रगड़ने से ये पत्थर पर भी निशान हो जाता है, तो उसी प्रकार अगर आपको सीखना है कुछ और उसको स्थायी रूप ही देना है तो आप उसका अभ्यास करते रहें, आप बिल्कुल आप सीख जाएंगे। चिंतन का अर्थ है, फिर से आ गया, कई बार आ चुका है, ठीक है नहीं। तो विचार करने की कला क्या कहलाती है, चिंतन है। श्रवण कौशल का विकास करने में सहायक है। श्रवण कौशल की बात की जा रही है, सुनने की बात की जा रही है यहाँ पे। तो ये कह रहा है विकास करने में सहायक कौन सी चीज होगी, नाटक होगा, भाषण होगा, वाद विवाद होगा या उपयुक्त सभी होगा। जब भी नाटक चल रहा है आपको सुनना पड़ेगा, भाषण दिए जा रहे हैं वो भी सुनना पड़ेगा, वाद विवाद हो रहा है तो सुन के ही करना पड़ेगा। तो ये क्यों ना इसको उपयुक्त सभी किया जाए, तो ये इसका आंसर होगा। श्रवण दोष के कारण है, अगर आपको श्रवण दोष है, अगर श्रवण दोष सुनने में अगर तकलीफ है, आ का बा सुन रहे हैं, बा का सा सुन रहे हैं, तो कैसे होगा? शोरगुल हो रहा हो तब ऐसा सुन पाएंगे आप, या श्रवण संबंधी अगर आप में अब जो अरुचि होगी, मतलब कोई कह ही जा रहा है आप सुन ही नहीं रहे, तो वो होगा आपको, तो आपको श्रवण दोष हो जाएगा। श्रवण इंद्रियों में दोष, अगर मान लीजिए कानों में दिक्कत है आपके तो भी हो जाएगा, तो ये उपयुक्त सभी ही आंसर बनेगा। श्रवण दोष के निवारण के उपाय अगर बात की जाए तो शांत वातावरण होना चाहिए, इसी का उल्टा कर दीजिए। श्रवण दोष का उपचार करना चाहिए। अगर श्रवण ज्ञानेंद्रियों में अगर कोई दिक्कत है, श्रवण इंद्रियां जो हैं, श्रवण इंद्रियां उनमें दोष है कान फान में, तो उसको दूर करना चाहिए। अवधान केंद्रीकरण करना चाहिए। अगर आपको इंटरेस्ट नहीं है तो उसको कोई गौर से सुनो, आपको इंटरेस्ट होने लग जाएगा, यानी उपयुक्त सभी आपका बनेगा। श्रवण कौशल में दक्षता हेतु क्रियाएं हैं तो कौन कौन सी हैं आपको मैं बता देता हूँ। गद्य वादरण या सस्वर वाचन, कविता पाठ, वार्तालाप, उपयुक्त सभी। तो मैंने कहा उपयुक्त सभी जहां पर भी आएगा नाइन्टी परसेंट उपयुक्त सभी आपका आंसर बन ही जाएगा।
वार्तालाप की अगर विधियों की बात की जाए तो वार्तालाप की जो विधियाँ हैं वो कौन-कौन सी होंगी, तो यहाँ पे आपका आंसर दिया गया है स्व अनुकरण, यानी स्व स्वस्थ अनुकरण, उपयुक्त वातावरण, अभ्यास या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी आपका आंसर है। वाक्य के घटक हैं कौन-कौन से हैं, आकांक्षा, योग्यता या शब्द क्रम, उपयुक्त सभी। शब्दों का क्रम वाक्य बनाएगा। आकांक्षा मतलब आपके अंदर की इच्छा क्या बनाएगी, वाक्य बनाएगी। योग्यताएं आपकी क्या बनाएंगी, वाक्य बनाएंगी। उपयुक्त सभी जो है वो आंसर बन जाएगा। यहाँ पे आगे देखेंगे, आगे QUESTION दिया गया है कि वाक्य निर्माण संबंधी दोष हो सकते हैं। अगर वाक्य का निर्माण हो रहा है और उसमें दोष है तो किस तरह से अस्पष्ट वाक्य हो सकता है, वो भी एक दोष का कारण है। अद्वयार्थी शब्दों का प्रयोग हो रहा है तो वो उसमें भी दोष है। निरर्थक शब्दों का प्रयोग हो रहा है तो वो भी आपका क्या है, दोष है। तो उपयुक्त सभी आपका जो होगा वो आंसर हो जाएगा। नीतियां शिक्षण का, नीतियां शिक्षण की व्यापक विधियां हैं। अगर नीतियां की बात की जाए तो शिक्षण की क्या है, व्यापक विधियां हैं। और यह विचार है किसका, तो बात की जाए यहाँ पे तो डेविस का है। शिक्षण नीतियां, शिक्षण विधियां, ये कह रहा है शिक्षण नीतियां एवं शिक्षण विधियां। तो अब बताते हैं आपको कि एक दूसरे से अलग-अलग हैं, एक दूसरे को प्रभावित नहीं करती, एक दूसरे के पर्याय हैं या प्रकृति निर्धारण करती है। तो आपको मैं बता देता हूँ ये एक दूसरे के पर्याय ही हैं। अगर शिक्षण नीतियां या शिक्षण विधियां की बात की जाए तो नीति और विधि बात वही होती है। QUESTION नंबर 96 कह रहा है कि शिक्षण विधियां कह, यहाँ पे जो बात की गई है कि शिक्षण विधियां कहते हैं किसको कहेंगे। अगर शिक्षण विधियां की बात हो रही है तो किस विधि को शिक्षण विधि कहेंगे या किस नियम को शिक्षण विधि कहेंगे। तो यहाँ पे है पाठ्य पुस्तक निर्माण की विधि या शिक्षक प्रशिक्षण को, यानी जो शिक्षक को प्रशिक्षण दिया जा रहा है उसको आपको विधि कहना है, या पाठ्य वस्तु का प्रस्तुतिकरण शैली, अगर पाठ्य वस्तु की प्रस्तुतिकरण शैली है तो उसको आप शिक्षण विधि कहेंगे, या फिर आप बताइए उपयुक्त में से किसी को भी नहीं कहेंगे। तो आपका जब ऐसी बात है तो सा जो होगा वो आंसर हो जाएगा कि पाठ्य वस्तु की प्रस्तुतिकरण ही क्या कहलाएगा, शिक्षण विधि कहलाएगी। शिक्षण युक्तियां हो सकती हैं शाब्दिक, अशाब्दिक, केवल भौतिक, प्रयोजनहीन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो शाब्दिक अशाब्दिक नाम से जो होंगी वो शिक्षण युक्तियां हो सकती हैं, भौतिक भौतिक कुछ नहीं होती। आपको यहाँ पे अगला QUESTION है 98, वो कह रहा है कि मूल्यांकन वह नवीनतम प्रविधि, प्रविधिक पद है। मूल्यांकन, मूल्यांकन बोले तो चेकिंग, ठीक है नहीं, तो मूल्यांकन वह नवीन प्राविधिक पद है जो मापन की व्यापक प्रत्यय को प्रस्तुत करता है और यह कथन है। अगर मूल्यांकन चेकिंग की बात की जाए कि वह नवीनतम प्राविधिक पद है जो मापन, मापन मतलब नापता है, व्यापक प्रत्यय की प्रस्तुति को, अगर जो कोई प्रत्यय चल रहा है उसकी प्रस्तुति को नापेगा तो वो क्या हो जाएगा, मूल्यांकन। तो माफत महोदय के अनुसार है ये, या टारगेसन महोदय के, या राइट्स राइट स्टोन महोदय के या वेस्ले महोदय के? तो राइट स्टोन जो महोदय हैं उनके अनुसार ये मूल्यांकन की बात कही गई है। मूल्यांकन की मूल्यांकन की यह एक निर्णात्मक प्रक्रिया है कि जो मूल्यांकन कहा गया है तो मूल्यांकन है क्या? निर्णात्मक प्रक्रिया, स्वव्यवस्थित पद्धति है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त हो जाएगा आपका सभी आंसर। कभी कभार आपको हिंदी पढ़नी नहीं, समझनी होती है, ठीक है, नहीं तो समझते चलिए, बस आपको आपका पूरा होता जाएगा। मैं आपको एक और बात बताता हूँ, इसके जो QUESTION है वो आपको B_D_102 में भी मिल जाएंगे, B_D_103 में भी, ये मिले जुले QUESTION होते हैं। आराम से आपको मतलब चीज़ों को समझना है, ना कि आपको ये जो टॉपिक्स हैं मतलब आप समझ नहीं बैठ जाए कि ये 104 में ही पूछा गया तो 104 में ही आएगा, नहीं, बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे में मिल जाती हैं। शिक्षण तकनीकी के मूल्यांकन का कौन सा प्रकार नहीं है? अगर शिक्षक तकनीकी की बात की जाए तो मूल्यांकन मूल्यांकन करने का कौन सा प्रकार नहीं बनेगा? वो कह रहा उत्पाद मूल्यांकन, अच्छा वैज्ञानिक उपागम मूल्यांकन, प्रक्रिया मूल्यांकन, उद्देश्य मुक्त मूल्यांकन। तो यहाँ पे होगा वैज्ञानिक उपागम मूल्यांकन। यदि अध्यापक ने ओवरहेड प्रोजेक्टर यानी OHP का प्रयोग अपने शिक्षण कार्य में किया है तो विद्यार्थी की उपलब्धि किस मूल्यांकन द्वारा की जा सकती है? तो उत्पाद मूल्यांकन द्वारा। अगर OHP यानी ओवरहेड प्रोजेक्टर लगाया है तो उससे पढ़ने में उसको इंटरेस्ट आएगा, जो बच्चा है उसको पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा और टीचर को बताने में भी इंटरेस्ट आएगा, ग्राफिक्स अच्छे अच्छे से देख पाएगा तो वो उत्पादक में मूल्यांकन हो जाएगा। उत्पादन अच्छा था, उत्पाद अच्छा था, इसीलिए उसका मूल्यांकन भी अच्छा हो पाएगा। आगे QUESTION है यहाँ पे 102, वो कह रहा है कि एक कौशल की प्रशिक्षण को, जो एक कौशल है उसके प्रशिक्षण को महत्व दिया जाता है किस अनुसार? कक्षा शिक्षण में, दलगत शिक्षण में, सूक्ष्म शिक्षण में या छात्र शिक्षण में। तो आपको मैं बता देता हूं कि एक कौशल के प्रशिक्षण को महत्व दिया जाता है, तो मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण में, ठीक है। नहीं, निम्नलिखित में से कौन सा कौशल शिक्षण कौशल नहीं है? तो आपका यहाँ पे आंसर बनेगा पृष्ठ पोषण। अशुद्ध उच्चारण के कारण क्या होता है? अगर मैं मान लीजिए कोई चीज़ है, आ को बा, बा को सा कहने लग जाऊं तो अशुद्ध उच्चारण होगा, और अशुद्ध उच्चारण के क्या क्या प्रभाव हो सकते हैं आपको मैं बता देता हूं कि ध्वनि लोप होना शुरू हो जाएगी। जो आप निकालना चाह रहे थे अक्षर का मतलब निकलना चाहिए। देखिए आपको मैं एक अक्षर बदलने से ही बहुत गड़बड़ हो जाती है, ठीक है नहीं, तो आपको भी ये बात मालूम होगी। तो ध्वनि अगर लोप होना शुरू हो जाएगी तो वो बात दूसरी निकलने लग जाएगी मुंह से, ध्वनि विकृति हो जाएगा वहाँ पे, ध्वनि का क्या हो जाएगा, विपर्यय हो जाएगा। और ये ऐसी बातें हैं तो उपरोक्त सभी आपका आंसर बनने लग जाएगा।
यहाँ पे कह रहा है कि अशुद्ध उच्चारण के सुधार के उपाय हैं। अगर कोई अशुद्ध उच्चारण कर रहा है तो उसको सुधार के उपाय क्या हैं कि अभ्यास द्वारा, यानी उसको द्वारा द्वारा पढ़ लेना चाहिए, जिससे आपकी जो चीज़ें है उसको क्लियर समझाया जा सके। ध्वनि तत्वों में, ध्वनि तत्व के बोध द्वारा, अगर ध्वनि के तत्व हैं उनका बोध कराकर आप समझा सकते हैं। यांत्रिक पद्धति द्वारा या उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी आपका जो बनेगा वो यहाँ पे आंसर है। चिंतन का अर्थ है, चिंतन का अर्थ फिर से पूछ लिया गया है तो वो कह रहा विचार करने की कला। देखिए बार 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 क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो इनका मतलब ये है कि ये क्वेश्चन ज़्यादातर पूछ लिए जा सकते हैं आपसे। शिक्षण की व्याख्यान नीति आदर्श मानी जाती है। अगर शिक्षण की व्याख्यान विधि है वो नीति आदर्श मानी जाती है, वो किसमें मानी जाती है कि उच्च कक्षाओं हेतु मानी जाती है या सीबीएसई विद्यालयों हेतु मानी जाती है, सैनिक विद्यालयों हेतु या प्राथमिक विद्यालयों हेतु। यहाँ पे सीबीएसई जो विद्यालय हैं उनके हेतु व्याख्यान विधि आदर्श मानी जाती है। सीखे हुए ज्ञान को स्थायी रूप देने, फिर से वही आ गया अभ्यास कार्य। बार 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 क्वेश्चन रिपीट होंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि क्वेश्चन कौन सा इंपॉर्टेंट है। विचार विमर्श विशुद्ध रूप से एक सामाजिक कार्य है और यह परिभाषा दी है तो फिर से आपको जॉनसन है। देखिए विचार विमर्श करना, ये क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ है, मैंने फिर से कह दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि आप ये समझो कि क्वेश्चन रिपीट हो गया। विचार विमर्श करना कह रहा है, विचार विमर्श करना विशुद्ध रूप से एक सामाजिक कार्य है और यह बात जो कही है वो किसने कही है तो आपको मैं बता देता हूँ, जॉनसन है ये। विचार विमर्श शिक्षण नीति सिद्धांतों पर आधारित है, तो कौन से सिद्धांतों पर आधारित है तो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे कि वो कह रहा है सक्रिय सहभागिता का सिद्धांत, कार्य की स्वतंत्रता का सिद्धांत, प्रश्न पूछने और उत्तर दे देने उत्तर देने के समान अवसर का सिद्धांत या उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी यहाँ पे आंसर होगा। जहाँ आप उपयुक्त सभी देख रहे हैं वहाँ पे आंसर उपयुक्त सभी ही बनेगा। वो कह रहा विचार विमर्श के घटक, अगर बात की जाए कि विचार विमर्श करने के घटक बनेंगे तो वो क्या है कि शिक्षक अर्थात नेता होता है। अगर बात की जाए यहाँ पे विद्यार्थी अथवा समूह, मतलब विद्यार्थियों का क्या रहेगा समूह, और शिक्षक क्या बनेगा यहाँ पे लीडरशिप करेगा। आ, ये क्या है, समस्या क्या रहेगी यहाँ पे ये भी विचार किया जाएगा और उपयुक्त सभी इसका जो होगा वो आंसर हो जाएगा। तो इन तीनों पक्षों को मिलाकर यहाँ पे बनेगा विचार विमर्श घटक। नीतियां शिक्षण की व्यापक विधियां हैं, नीतियां शिक्षण की व्यापक विधियां, ये क्वेश्चन तो रिपीट हो रहा है तो यहाँ पे डेविस है, ठीक है। प्रश्न पूछने से प्रश्न पूछना समस्त शिक्षा क्रिया की चाबी है। अगर प्रश्न आप पूछते हैं तो आप समझ लीजिए आप होशियार हैं। तो ये शिक्षा क्रिया, जो शिक्षा क्रिया की है चाबी, तो ये कथन है किसका? तो यहाँ पे है पारकर। प्रश्न पूछने के उद्देश्य, तो पूर्व ज्ञान की जांच करना या अभिप्रेरणा जागृत करना, कठिनाइयों को जानना, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे ये उपरोक्त सभी ही आंसर हो जाएगा। प्रश्नों का वर्गीकरण बात की जाती है कि प्रश्नों का वर्गीकरण, तो यहाँ पे आंसर जाएगा कि प्रस्तावना प्रश्न होना चाहिए या विकासात्मक प्रश्न होना चाहिए, पुनरावृत्ति, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी, उपयुक्त सभी, तो उपयुक्त सभी। देखिए कई बार आ रहा है, उत्तम प्रश्नों की विशेषताएं, उत्तम प्रश्नों की विशेषताएं हैं, तो स्पष्टता होनी चाहिए उनमें, सरलता होनी चाहिए उसमें, विशेषता होनी चाहिए, उपयुक्त सभी। तो उत्तम प्रश्न वही है जो अच्छा है, स्पष्ट है, सरल है और इसकी विशेषता भी ज़्यादा है, तो वो प्रश्न उपयुक्त सभी के हिसाब से यहाँ पे उत्तम प्रश्न बनाया जाएगा। यहाँ पे अगला QUESTION है कि प्रश्नोत्तर अनुदेशन नीति है। अगर प्रश्नोत्तर अनुदेशन नीति की बात की जा रही है तो प्रजातांत्रिक, व्यक्तिवादी, निरंकुशवादी या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो उपयुक्त में से कोई नहीं तो कभी होगा ही नहीं आंसर, तो क्या हुआ? प्रजातांत्रिक। कई कबार सौ में एक आता है ये वाला, तो उपयुक्त में से कोई नहीं। हर्बर्ट की सामान्य शिक्षण विधियों में कितने पद हैं? वो वाला आया था ना आपका, अभी मैं इस QUESTION को बाद में बताऊंगा। देखिए वो वाला आया था ना, उसमें था एक उपयुक्त में से कोई नहीं। कौन सा वाला मैं आपको बता देता हूँ। QUESTION ये था कि आपको ये है राज्य भाषा वाला, राष्ट्रभाषा वाला, राष्ट्रभाषा, राष्ट्रभाषा हिंदी को माना गया था राष्ट्रभाषा, तो उसमें बताया गया था कि 343 अनुच्छेद 343 के तहत इसको राजभाषा का दर्जा प्राप्त है, ना कि राष्ट्रभाषा। तो वो वाला उसमें था उपयुक्त में से कोई नहीं, तो 100 में से एक का आंसर होता है ये वाला। तो हर्बर्ट की सामान्य शिक्षण विधि में कितने पद थे? अगर हर्बर्ट की सामान्य शिक्षण विधि की बात की जाए तो उसमें थे 5 पद। शायद ये QUESTION भी रिपीट हुआ है। तो आपको मैं बता देता हूँ, आज QUESTION तो बस इतने ही थे जो आपको मैंने डिस्कस करा दिए हैं। आपको मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा यहाँ पे कि अगर देखिए आपको जैसे कि पढ़ना कम पड़ रहा है, जैसे कि आप पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं है, सुनने में ज़्यादा है, तो आप सुन के भी कर सकते हैं क्लास को पूरा। और अगर आपको ये लग रहा है कि नहीं मुझे आवाज़ नहीं चाहिए और एकदम मुझे QUESTION ही QUESTION चाहिए, तो आप एक काम कीजिए, वॉल्यूम को डाउन कर दीजिए, तो वॉल्यूम तो रहेगा ही नहीं, फिर क्या रहेगा, आपकी क्लास चल रही होगी यहाँ पे, तो आप क्या कर सकते हैं, इसको फास्ट ट्रैक यानी टू एक्स की स्पीड लगा लीजिए, जिससे तेज तेज निकलती जाए क्लास, ठीक है नहीं, और आपका ये जो है चलते रहेंगे QUESTION. तो आपके कई सॉल्यूशन हैं ये सब चीज़ें करने के, ठीक है। तो ये वाली आपकी B_D_104 जो है वो आपके OMR BASED QUESTION आज मैंने कर दिए फिनिश। आपसे ये क्वेश्चनों को तैयार कर लीजिए। अब लॉन्ग मेथड से मैंने सुना है, मैंने सुना क्या है, देख के आया था मार्केट में कभी OMR बेस्ड जो QUESTION पेपर हैं वो नहीं आए हैं, तो अब ये थ्योरिकली ही होंगे, तो थ्योरिकली क्लास ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने देंगे, बस ये बात है, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ। गुड बाय, टेक केयर, अलविदा।